दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। फटाफट जीके में आज हम देखने वाले हैं टॉप 25 ऐसे क्वेश्चन आंसर्स जो कि परीक्षाओं में बहुत बार पूछे जाते हैं। तो आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा और 25 में से कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पा रहे हैं अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, फटाफट जीके की video only top study YouTube channel पर रात में 9 बजे रेगुलर आती है। आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, इस वीडियो को रेगुलरली फॉलो करिए। पहला क्वेश्चन है, खिलजी वंश की स्थापना किसने की थी? प्यारे दोस्तों, हर एक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बताने की कोशिश करेगा। तो देखिए, खिलजी वंश की स्थापना किसने की थी, तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा? राइट आंसर रहेगा दोस्तों जलालुद्दीन खिलजी ने। I hope कि आप सबने भी यही आंसर लगाया होगा। तो राइट आंसर बी हो जाएगा पहले क्वेश्चन का सही उत्तर। दूसरा क्वेश्चन है, दिल्ली सल्तनत की दरबारी भाषा क्या थी? दोस्तों, दिल्ली सल्तनत की दरबारी भाषा क्या थी, इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा? बिल्कुल सही, फारसी, यानी कि दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। दोस्तों, तीसरा क्वेश्चन है, सैयद वंश की स्थापना कब की गई थी? दोस्तों, सैयद वंश की स्थापना कब की गई थी? बिल्कुल सही है, 1414 में, यानी कि राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा तीसरे क्वेश्चन का सही उत्तर। ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फोर है, वायु में ध्वनि का वेग लगभग कितना होता है? दोस्तों, वायु में ध्वनि का वेग लगभग कितना होता है? तो अगर वायु की बात की जाए दोस्तों, हवा में जो होता है आपका ध्वनि का वेग वो होता है 330 मीटर प्रति सेकंड, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर का सही उत्तर। ये भी आपको याद रखना है भाई। क्वेश्चन नंबर फाइव है, कुतुब मीनार का निर्माण किसने करवाया था? दोस्तों, कुतुब मीनार का निर्माण किसने करवाया था? तो राइट आंसर रहेगा कुतुबुद्दीन ऐबक ने, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा पांचवें क्वेश्चन का सही उत्तर। ये आपको याद रखना है भाई, ठीक है। मेरे प्यारे दोस्तों, 6000 क्वेश्चन आंसर्स की जो हमारी मास्टर PDF है, जिस PDF में आपको हर एक सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स मिल जाते हैं। आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, इस मास्टर PDF से आप अपने एग्जाम के history, geography, polity, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer, static GK, ये सारे सब्जेक्ट कवर कर सकते हैं।
दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये PDF पाँच सौ रुपये की PDF अभी आपको केवल डेढ़ सौ रुपये में मिल रही है। सत्तर परसेंट का ऑफ चल रहा है और स्टेटिक GK की एक PDF इसके साथ में फ्री मिल रही है। यानी कि अगर आप लोग हमारे व्हाट्सअप नंबर पर हमसे कांटेक्ट करते हैं इस PDF को लेने के लिए तो ये सारी चीज़ें आपको मिल जाएगी। वैसे लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया है, लिंक पर क्लिक करके वन फिफ्टी रुपीज़ का पेमेंट करके आप इस PDF को प्राप्त कर सकते हैं। छठा क्वेश्चन क्या कह रहा है, पानी का घनत्व किस ताप पर अधिकतम होता है? दोस्तों पानी का घनत्व की अगर बात की जाए तो सबसे अधिक होता है चार डिग्री सेल्सियस पर, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा छठे क्वेश्चन का सही उत्तर। ये आपको याद रखना है। दोस्तों सातवां क्वेश्चन है, कन्नौज का युद्ध कब हुआ था? मेरे प्यारे दोस्तों कन्नौज का जो युद्ध है वो हुआ था कब? ट्राई करके देखिए। राइट आंसर रहेगा सत्रह मई 1540 को, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा सातवें क्वेश्चन का सही उत्तर। ये भी आपको याद रखना है। दोस्तों आठवां क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब की गई थी? देखिए विजयनगर साम्राज्य की स्थापना मेरे प्यारे दोस्तों 1336 में की गई थी, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा आठवें क्वेश्चन का सही उत्तर। ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, एक बैरल में कितने लीटर होता है? दोस्तों एक बैरल में कितने लीटर होता है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है, 159 लीटर होता है दोस्तों एक बैरल में, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर रहेगा दसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर दस बहुत ही इजी है दोस्तों, सूर्य की रोशनी से हम प्राप्त करते हैं कौन सा विटामिन? और देखिए वीडियो पसंद आती है तो लाइक कर दिया करें, अपने भाई बहन दोस्तों के साथ भी शेयर कर दिया करें, चाहे वो किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं। देखिए दसवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा विटामिन डी हमें सूर्य से मिलता है। इजी क्वेश्चन है, मैं आशा करता हूं कि आप लोग इन सभी क्वेश्चंस के आंसर कमेंट बॉक्स में बताते हुए चल रहे होंगे। ग्यारहवां क्वेश्चन है, मानव मस्तिष्क कितने ग्राम का होता है? मेरे प्यारे दोस्तों अभी भी मैंने कुछ दिन पहले इस क्वेश्चन को कवर कराया था, ये रिपीट हो गया है, तो इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताइए। दोस्तों राइट आंसर रहेगा 1350 ग्राम का होता है दोस्तों मानव मस्तिष्क, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा ग्यारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। ये आपको याद रखना है। बारहवां क्वेश्चन है, गुलाम वंश की स्थापना किसने की थी? देखिए गुलाम वंश की स्थापना मेरे प्यारे दोस्तों किसने की थी? राइट आंसर रहेगा कुतुबुद्दीन ऐबक ने की थी गुलाम वंश की स्थापना, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, एक हॉर्स पावर कितने वोट के बराबर होता है दोस्तों? देखिए, एक हॉर्स पावर कितने वोट के बराबर होता है, तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा दोस्तों? 746 वोट के बराबर होता है, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 14 है, मलिक मोहम्मद जायसी किसके समकालीन थे? प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग फटाफट जीके की सारी वीडियोस एक साथ देखना चाहते हैं तो यूट्यूब पर सर्च करना Only Top Study Fatafat GK Playlist, ये आपको सारी वीडियोस मिल जाएगी उस प्लेलिस्ट में। क्वेश्चन नंबर 14 का राइट आंसर दोस्तों क्या रहेगा? शेर शाह सूरी, यानी कि राइट आंसर इज सी, ये भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, प्लाज्मा में जल का प्रतिशत कितना होता है? मेरे प्यारे दोस्तों, प्लाज्मा में जल का प्रतिशत कितना होता है? तो राइट आंसर रहेगा 90%, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा पंद्रहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर 16 है, प्राथमिक रंग कौन कौन से होते हैं? दोस्तों प्राथमिक रंग कौन कौन से होते हैं? तो राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही, नीला, हरा और लाल, यानी कि सोलहवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा दोस्तों, ये भी आपको याद रखना है। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 17 है, ध्वनि या ध्वनि प्रदूषण किसमें मापा जाता है? दोस्तों ध्वनि या ध्वनि प्रदूषण किसमें मापा जाता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही, डेसिबल में मापा जाता है, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा दोस्तों सत्रहवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 18 है, ग्रांड ट्रंक रोड किससे जोड़ती है? दोस्तों ये रोड जोड़ती है कोलकाता व अमृतसर को, यानी कि राइट आंसर सी रहेगा अट्ठारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर 19 है, लिटमस किससे प्राप्त होता है? दोस्तों लिटमस किससे प्राप्त होता है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा? एक लाइकेन से, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा 19वें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये आपको याद रखना है भाई। क्वेश्चन नंबर 20 है, तारपीन का तेल किससे प्राप्त किया जाता है? देखिए तारपीन का जो तेल होता है मेरे प्यारे दोस्तों वो चीड़ से प्राप्त किया जाता है, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा 20वें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये आपको याद रखना है भाई। क्वेश्चन नंबर 21 है, किसी तत्व के वे परमाणु जिनकी परमाणु संख्या समान हो परंतु परमाणु भार भिन्न भिन्न हो वे कहलाते हैं।
दोस्तों वे कहलाते हैं समस्थानिक, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा। 21वें क्वेश्चन का सही उत्तर ये आपको याद रखना है भाई। क्वेश्चन नंबर 22 है, सापेक्ष आर्द्रता यानी कि रिलेटिव ह्यूमिडिटी नापी जाती है। दोस्तों ये मापी जाती है हाइग्रोमीटर से, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा। 22वें क्वेश्चन का सही उत्तर ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 23 है, हुमायूं नामा किसने लिखा था? हुमायूं नामा गुलबदन बेगम ने दोस्तों लिखा था, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा तेईसवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 24 है, सूर्य की ऊर्जा उत्पन्न होती है। तो सूर्य की ऊर्जा मेरे प्यारे दोस्तों नाभिकीय संलयन द्वारा उत्पन्न होती है, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा चौबीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये आपको याद रखना है। पच्चीसवां क्वेश्चन है, लालटेन या लैंप की बत्ती में तेल किस कारण ऊपर चढ़ता है? लालटेन या लैंप की बत्ती में दोस्तों तेल किस कारण ऊपर चढ़ता है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा? कोशिकत्व के कारण, यानी कि ऑप्शन दोस्तों ए राइट आंसर हो जाएगा पच्चीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये आपको याद रखना है। मेरे प्यारे दोस्तों 25 में से आप लोगों ने कितने क्वेश्चंस के आंसर सही किए हैं, सबसे पहले कमेंट बॉक्स में आंसर बताइए कि 25 में से कितने सही किए हैं। कुतुब मीनार का निर्माण किसने करवाया था, ये आपके लिए टेस्ट क्वेश्चन रखा गया है और इस क्वेश्चन को हमने अभी इसी वीडियो में कवर किया था, तो मैं आशा करता हूं कि आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर जरूर बता पाएंगे। प्यारे दोस्तों अगर आपको PDF Download करनी है तो Only Top Study App को डाउनलोड करिए, 5 स्टार की रेटिंग भी करिएगा। उसके बाद यूट्यूब फ्री, अ, PDF वाले सेक्शन में आपको यहाँ पर जाकर के कुछ PDF फ्री में मिल जाएगी। बाकी हमारी जो 6000 क्वेश्चन आंसर्स की मास्टर PDF है, इस PDF के अभी बहुत ही ज़बरदस्त ऑफर चल रहा है दोस्तों, मात्र वन फिफ्टी रुपीज़ में इस PDF को आप ले पाएंगे, जिसमें सारे सब्जेक्ट हमने बहुत ही अच्छे से कवर किए हैं और स्टैटिक GK की एक PDF बिल्कुल फ्री दी जाएगी। इस PDF को लेने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप PDF ले सकते हैं, या फिर कोई भी चीज़ पूछनी है, डाउट है कुछ, तो आप हमारे इस व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज कर देना, आपको PDF के रिगार्डिंग सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ में। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखें अपना।